चवालीस साल का नौजवान भागा नहीं रूस से लड़ा एक कॉमेडियन कैसे बना यूक्रेन का राष्ट पती यूक्रेन को हलके में लेकर माथा पीट रहे है पुतीन अनिल कपुर की फिल्म नायक याद होगी कुछ सवालों के कारण वो एक राज के एक दिन के लिए मुख्यमंत्री बन जाते हैं असल जिन्दगी में ठीक ऐसा ही यूक्रेन में हुआ यूक्रेन के राष्ट पती बोलो दिमीर जलेंस्की एक एक्टर और कॉमेडियन है दुनिया को अंदाजा नहीं था एक कॉमेडियन पुतिन की गले की फास बन जाएगा बोलो दिमीर जलेंस्की के सामने पुतिन का अनबो काम नहीं आया पुतिन को अंदाजा था यूक्रेन पर हमला करते ही यूक्रेन के राष्ट पती भाग जाएंगे और हम कब जा कर लेंगे लेकिन ऐसा नहीं हुआ सवाल उठता है कि 44 साल के उम्र में भारत में ठीक से मुख्यमंत्री नहीं बन पाते तो वो कौन है बोलोदमीर जलेंस्की जिसकी चर्चा पूरी दुनिया कर रही है रूस के हमले के बाद अमेरिका ने यूक्रेन के राष्टपती से कहा तुम वहाँ से निकल जाओ बाकी लड़ाई होती रहेगी देखा जाएगा लेकिन यूक्रेन के रश्टपती ने कहा नहीं भागने के लिए हेलिकॉप्टर नहीं लड़ने के लिए हतियार चाहिए इस बात से उस कॉमेडियन की विल पावर, शमता और कुशलता का अंधाजा लगाया जा सकता है जो हसाता था, जिस पर लोग हसते थे, उसकी काबलियत देखकर लोग हैरान हो गए कैसे तेज के सामने सालों का अनभव हार जाता है, ये भी साबित हो गया यूक्रेन में एक टीबी शो काफी लोग प्रिहुआ, शो का नाम था सर्वेंट आफ दे पीपल 2005 से 2019 तक ये शो चला, लेकिंग कॉमेडिस से सरकार के अलोचना करने वाले एक दिन खुद सरकार बन जाएंगे, ये किसे ने नहीं सोचा था, कैसे वो भी समझाते हैं एक सामाने परिवार में पैदा हुए बोलोदमीर जलेंस्की की कहानी भी ठीक आपकी हमारी जिन्दगी की तरह है जिन्दगी में करने कुछ चलो, तो हो कुछ जाता है जैसे चाई बेचने वाला PM बन जाए, मट में बैटने वाला CM बन जाए, कौन जानता था, ठीक ऐसा ही हुआ यूक्रेन में, अपने शो में सरकार की खिचाई की, तो जनता को पसंद आने लगे, कोई राजनितिक अनभो नहीं, कोई राजनितिक पारी नहीं, कोई सियासत नही कोई अंदोलन नहीं, यूक्रेन में चुना हुआ, नमंकन भरा, और बोलोदमीज जलेंस्की बन गए, 41 साल की उम्र में, यूक्रेन की नौजवान राश्टपती, टीवी शो में कॉमेडी करने वाले बोलोदमीज जलेंस्की का किरदार भी राश्टपती का था, नकली करने की कोशिश में जुट गए, लेकिन पुतिन पूरी तरह से घलत थे, कॉमेडियन तो शेर निकला, वो भागा नहीं, वो लड़ा, अब पुतिन बूरी तरह से फस गए हैं, लडाई करें तो दुनिया रूस का बैकॉट कर देगी, रूस के सामने भारी संकट खड़े हो वो सब यूकरेन की ताकत में कोई समानता दूर दूर तक दिखाई नहीं देती, सैने ताकत में रूस दुनिया की 140 दिश्यों की सूची में दूसरे स्थान पर आता है, जबकि यूकरेन 22 नंबर पर है, रूस के आगे यूकरेन की सैने ताकत ना के बराबर है, रूस के पास दुनिया का सबसे 20 फोटक एंटी मिसाइल सिस्टम S-400 मौजूद है रूस के पास सारे 8 लाख सैनिक है जबकि यूकरेन के पास मात्र 2 लाख रूस के पास पैरा मिलिटरी जमानों की संख्या धाई लाख है तो यूकरेन के पास मात्र 50,000 हवाई हमले के स्थिति में यूकरेन की सेना रूस के सामने कहीं नहीं टिक पाएगी रूस के पास लगबग 4,173 एयरक्राफ्ट है जबकि यूकरेन के पास 318 एयरक्राफ्ट है रूस के पास 772 फाइटर जेट के मकाबले यूकरेन के पास सिर्फ 79 फाइटर जेट्स हैं रूस के पास 1543 हेलिकॉप्टर्स है जबकि यूकरेन के पास 112 हेलिकॉप्टर्स है रूस के पास तक्रीबन 1218 एयरपोर्ट्स है जबकि यूकरेन के पास 187 है साफ़े की दोनों देशों की सैने ताकत में कोई मकाबला नहीं लेकिन फिर भी योकरेन की साधार पर अभी तक रूस के सामने ठीका है रूस घमन में तो योकरेन हिम्मत और साहस से फैसला ले रहा है योकरेन अगर बच गया तो दुनिया कहेगी सूपर पावर जैसे बाते भी समझ और होसले के सामने फीकी पड़ सकती है योकरेन के राश्टपती की तारीफ होनी चाहिए अलाकि योकरेन की नीतिया भारत के खिलाप रही है फिर भी जंग के मैदान में योध्या की तारीफ की जाती है जैसे रामायर में रामनी, मेगनाथ और रावर की तारीफ की थी बीरो रिपोर्ट ग्लोबल भारत टीवी